हलो दोस्तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे डॉल्फिन के बारे में दोस्तो डॉल्फिन की वर्तमान में 41 प्रजातियां पाई जाती है इसमें से 37 प्रजाती समुद्र में पाई जाती है और 4 प्रजाती नदियों में पाई जाती है जानवरों में सबसे लंबी यादधास डॉल्फिन की ही होती है डॉल्फिन की उम्र 15 साल होती है और कुछ प्रजातियां इसमें से 50 साल तक भी जी लेती है दोस्तो डॉल्फिन इंसान से 10 गुना जादा सुन सकती है लेकिन इने खुसबू और बद्बू नहीं आती है दोस्तो दुनिया की सबसे छोटी डॉल्फिन 4 फिट की है और सबसे लंबी डॉल्फिन 32 फिट की दुनिया की सबसे छोटी डॉल्फिन का वजन 40 किलोग्राम है दोस्तो डॉल्फिन के दाथ तो होते है लेकिन वो इससे कुछ भी चबाती नहीं है वो अपने भोजन को सीधे निगल लेती है दोस्तो वैसे तो अमेरिकी नेवी अपने कारनामों कले प्रसिद्ध है लेकिन कि आप जानते कि अमेरिकी नेवी के पास 75 प्रसिक्षित डॉल्फिन है जो कि पानी के अंदर माइन्स और दूस्मन तैराकों को ढूनने में इनकी मदद करती है दोस्तो डॉल्फिन एक आख खोल कर सो सकती है और इसके दिमाग का एक हिस्सा कभी नहीं सोता जो कि इसे सांस लेने में मदद करता है दोस्तो डॉल्फिन की खासियत में से एक खासियत ये भी है कि डॉल्फिन 36 किलोमेटर प्रति गंटे की स्पिट से तैर सकती है जबकि इंशान अधिक्तम 8.6 किलोमेटर प्रति गंटे की स्पिट से ही तैर सकता है दोस्तो दुनिया में दो मूवाली डॉल्फिन पहली बार 2014 में देखी गई थी जो कि तुर्की के एक बीच पे देखी गई थी दोस्तो डॉल्फिन जब बहुत ज़्यादा खुस होती है तो यह चिलाने लगती है और जब यह नर्वस होती है तो इसकी आखों से आशू भी निकलते है वहीं पे डॉल्फिन अपनी तवचा की उपरी परत को हर दो घंटे में उतार देती है दोस्तो डॉल्फिन रहती तो समदुर में है लेकिन क्या आप जानते कि वो समदुर का पानी नहीं पीती क्योंकि यह इसे बिमार कर सकता है और इसे मार भी सकता है डॉल्फिन जो भोजन खाती है उसी से पानी की आपूर्ती को पूरी करती है दोस्तो ब्रिटिस पानी में जितनी भी डॉल्फिन मौजूद है उन सभी पर इंग्लेंड की महारानी का अधिकार है दोस्तो डॉल्फिन पानी में 990 फिट की गहराई तक जा सकती है और पानी से 20 फिट उपर तक उचल सकती है यानि की दो मंजिला इमारत के बराबर दोस्तो उमीद करता हूँ कि डॉल्फिन के बारे में जानकारी आपको अच्छी लगी होंगी अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करे शेयर करे और चैनल को सब्सक्राइब करे थैंक्यू